खिला को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। खिला के दो मतलब होते हैं, एक तो जैसे कोई फूल खिला या कोई फूल खिला हुआ था, तो ये वाला जो खिला हुआ या फूल खिलना होता है उसको आप Blossomed या Blooming कह सकते हैं, Blossomed या Blooming. और एक होता है जैसे कि वह खाना खिला रहा था या वह अपने बच्चे को खाना खिला रहा था, तो जो खिलाने वाला खिला होता है उसके लिए आप feeding का इस्तेमाल कर सकते हैं, F W D I N G feeding. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि बगीचे में एक सुंदर फूल खिला हुआ था, तो आप कह सकते हैं a beautiful flower was blooming in the garden, a beautiful flower was blooming in the garden. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह उसे खाना खिला रहा था, तो आप कह सकते हैं he was feeding her, he was feeding her.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।